Hello students, I hope you are doing good. हम लोग कर रहे थे आपका third chapter of genetics and that was evolution. Evolution क्या होता है ये सारा कुछ हमने देख लिया था। हमने कुछ इनिशियल फेजेस में जो थ्योरीज रखी गई थी सामने वो भी देख लिया था। हम फिर बात कर रहे थे अबाउट द एविडेंसेस जो कि फेवर करते हैं कि एवोल्यूशन किस तरीके से हुआ था और उसका कॉज क्या होता है। बहुत सारी थ्योरीज थी जो कि नहीं एक्सेप्ट हुई, पर जो सबसे ज़्यादा मोस्टली एक्सेप्टेड थ्योरी थी that was biochemical theory. ठीक है, अब उसके बाद हमने स्टार्ट किया था द एविडेंसेस जो कि बोलते थे कि हाँ, एविडेंसेस का मतलब प्रमाण, ठीक है, एविडेंसेस जो कि फेवर करते थे एवोल्यूशन को। हमने क्लासिफाई किया था। पहला था आपका मॉर्फोलॉजिकल एंड एनाटॉमिकल एविडेंसेस, वो हमने कंप्लीट कर लिया था। नेक्स्ट हम कर रहे थे आपका एम्ब्रायोलॉजिकल एविडेंस, वो भी हमने कर लिया था लास्ट क्लास के ही अंदर। Next came your palaeontological evidences, मतलब वो एविडेंसेस जो कि हमें फॉसिल से मिलते हैं, वो भी हमने कर लिया था। लास्ट क्लास में हमने हॉर्स का एवोल्यूशनरी हिस्ट्री ट्रेंड देखा था। ठीक है, सो I hope आपको क्लियर होगा और आपने अच्छी तरीके से पढ़ा होगा। आज हम एविडेंसेस के अंदर हमारा फोर्थ वाला पॉइंट लेंगे, that is biogeographical evidence. तो चलिए बात करते हैं अबाउट the biogeographical evidence, वो होता क्या है और उसके एग्जाम्पल्स क्या हैं। ठीक है, अब देखिए नेक्स्ट जो फोर्थ आपका एविडेंस है that is in favour of evolution, वो है आपका बायोजोग्राफिकल एविडेंसेस। अगर आप इस वर्ड को ब्रेक डाउन करें बीच से, बायो एंड जोग्राफिकल, ठीक है, अलग-अलग जोग्राफिकल रीजन्स, रीजन्स में आपको जो अलग-अलग ऑर्गेनिजम्स मिलते हैं वही आपको एविडेंस प्रोवाइड करते हैं ऑफ एवोल्यूशन। ठीक है, इसको और अच्छे से हम अगर आपकी डेफिनेशन पे ध्यान दें, biogeographical, biogeography the study of the geographical distribution of organisms provides information about how and when species may be evolved. इसका एक एग्जाम्पल आप नॉर्मल कॉमन टर्म्स में ले सकते हैं। देखिए, अगर आप एक डेजर्ट में देखें, वहाँ आपको कैक्टस मिलेगा, और अगर आप कैक्टस को यहाँ देखें, यहाँ मिलेगा नहीं। कैक्टस का जो बॉडी का एक जो वो ढालते हैं वो अपने कंडीशंस, एक्सटर्नल कंडीशंस के हिसाब से ढालते हैं। तो जोग्राफिकल रीजन्स, रीजन्स के हिसाब से आपको अलग-अलग ऑर्गेनिजम्स मिलेंगे। ठीक है, उससे आपको एक एविडेंस भी मिलेगा कि हाँ, ये जो रीजन का ऐसी स्थिति है, ऐसे कंडीशंस हैं, उनके बेसिस पे कैसे इन ऑर्गेनिजम्स ने इवॉल्व किया होगा। ठीक है, जैसे देखिए अगर एक डेजर्ट है, वहाँ पे बहुत गर्मी है, पानी का अभाव है, पानी की कमी है। तो इस चीज़ से कोप अप करने के लिए ऑर्गेनिजम्स को अपने अंदर बदलाव लाने होंगे। बदलाव मतलब एवोल्यूशन करना होता होगा, अपने बॉडी में चेंजेस लाने होते होंगे, ठीक है। तो यही जगह के हिसाब से ऑर्गेनिजम्स अपने बॉडी को ढालते हैं, चेंज करते हैं, इवॉल्व होते हैं, ठीक है। यही एविडेंसेस भी प्रोवाइड करता है in favour of evolution. Fossils provide evidence of long-term evolutionary changes, documenting the past existence of species that are now extinct. अब देखिए, आप कहेंगे कि मैम वहाँ पे अभी तो कैक्टस है, पर पहले कैसे ऑर्गेनिजम्स रहे होंगे जिसके माध्यम से वो अभी इवॉल्व होके अभी कैक्टस बन गए। तो उनके पहले जो ऑर्गेनिजम्स होंगे उनकी डेथ हुई होगी, उनके फॉसिल्स मिलेंगे। तो उन फॉसिल्स के माध्यम से आपके पास बहुत ही इम्पॉर्टेंट एक सुराग है, एक की पॉइंट है, एक एविडेंस है जिससे आप जान सकते हैं कि क्या तरीके से क्या चेंजेस ला के ऑर्गेनिजम्स में एवोल्यूशन आया, चेंजेस आए, तो आज आपको वहाँ पे कैक्टस मिल रहा है, ठीक है। तो आपके सिलेबस पॉइंट ऑफ व्यू से इस बायोजोग्राफिकल एविडेंस के अंदर कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल्स हैं। जो सबसे इंपॉर्टेंट है that is Darwin's finches, ठीक है। डार्विन के बारे में आप जानते होंगे, ठीक है। डार्विन ने क्या किया था, वो एक शिप लेके वॉयज पे निकले थे, सेलिंग के लिए निकले थे, लॉन्ग लंबे समय के लिए, ठीक है। तो बीच में जितने भी जगहें आई और वहाँ पे जितने भी ऑर्गेनिजम्स आए, प्लांट्स, एनिमल्स, उनके ऊपर उन्होंने रिसर्च किया, ठीक है। तो डार्विन एक आइलैंड पे पहुँचे, वहाँ पे वो उन्हें एक स्पेशल टाइप की बर्ड मिली, उनको हम फिंचेस कहते हैं। तो इसलिए हेडिंग क्या है, डार्विन्स फिंचेस, ठीक है। वहाँ पे कैसी बर्ड्स मिली उन्हें, स्मॉल साइज्ड ब्लैक बर्ड्स। वहाँ पे उन्हें मिली स्मॉल साइज्ड ब्लैक बर्ड्स, ठीक है। कहाँ मिली, मैंने आपको बोला एक आइलैंड पे पहुँचे थे वो, तो found in Galapagos islands, very very important MCQ questions आते हैं काफ़ी इस पर। अच्छा, बीस प्रकार की वैरायटीज़ उन्हीं टाइप के फिंचेस की मिली वहाँ पे, ट्वेंटी वैरायटीज़। तो क्या-क्या वैरायटीज़ में डिफरेंट था, एक तो उनका साइज़ अलग था और दूसरा beak shape due to different food habit, ठीक है। ये चेंजेस जो आए थे ये सारी फिंचेस ही थी, लेकिन एक फिंच से कैसे ट्वेंटी टाइप की वैरायटीज़ निकल के सामने आई। एक तो उनका साइज़ अलग-अलग था, ठीक है, दूसरा बीक साइज़, बीक साइज़ अलग-अलग क्यों हुआ, ठीक है। उस वो थी ग्रेन ईटिंग बर्ड्स, ठीक है, दाना चुगती थी, ग्रेन्स खाती थी। अब देखिए आइलैंड ही था, वहाँ पे अलग-अलग प्रकार के फूड अवेलेबल थे, जिनको ग्रेन मिला उनका एक टाइप का बीक बना, जिनको वर्म्स मिले खाने के लिए उनका एक प्रकार का बीक मिला। सभी ग्रेन खा सकते थे लेकिन उतनी अवेलेबिलिटी नहीं थी, इसीलिए सबको इवॉल्व करना पड़ा, अपने आप को चेंज करना पड़ा। तो इसी तरीके से अलग-अलग फूड हैबिट्स की वजह से बीक का शेप जो था वो अलग हो गया। इसीलिए क्या मिली हमें, ट्वेंटी वैरायटीज़ मिली। तो हुआ क्या उसमें, बेसिक जो थे ऑर्गेनिज्म वो फिंचेस ही थे, ठीक है, ब्लैक बर्ड्स ही थे। अब अलग-अलग प्रकार का फूड मिला, इस वजह से उनके बीक शेप में चेंज आया, उनके साइज़ में भी अंतर आया कि जैसा खाना मिलेगा उस तरीके से वो ग्रो करेंगे, ठीक है। तो ये था डिफरेंसेस। अब ये जो गैलापागोस आइलैंड था, ये एक ग्रुप था, एक समुदाय था जहाँ पे 22 स्मॉल आइलैंड साथ जुड़ के उन्होंने बनाया था इस गैलापागोस आइलैंड को। ये कहाँ मिलता था? West coast of South America, ठीक है। अब डार्विन ने जो रिसर्च की उस पर एक और साइंटिस्ट ने बोला, डॉक्टर डेविड लैक, उन्होंने ऐसा बोला कि ये जो 20 वैरायटीज़ थी बर्ड्स की, फिंचेस की, ये इवॉल्व हुई थी फ्रॉम ग्रेन ईटिंग, जैसा कि मैंने आपको बताया, ठीक है। तो यहाँ पे किस प्रकार का एवोल्यूशन हुआ है? डाइवर्जेंट एवोल्यूशन हुआ है, ठीक है। अब देखिए सारी क्या थी, सारी बस फिंचेस ही थी, लेकिन due to different foods available, अलग-अलग प्रकार का जो फूड अवेलेबल था, उन्होंने इस, उस वजह से चेंजेस लाए अपने अंदर, इस वजह से अलग-अलग 20 वैरायटीज़ बनी। डायग्राम देख सकते हैं, एक जो गोल सर्कल है वो ये रिप्रेजेंट कर रहा है कि सारी तो फिंचेस ही थी, लेकिन अलग-अलग फूड मिलने की वजह से उन्होंने अलग-अलग वैरायटीज़ तैयार कर दी, ठीक है। तो इस टाइप के एवोल्यूशन को हम कहते हैं डाइवर्जेंट एवोल्यूशन। ये सारा कुछ अलग-अलग वैरायटीज़ इसलिए बन रही हैं क्योंकि एडजस्ट कर रही हैं बर्ड्स, ताकि वो सर्वाइव कर सकें, ठीक है। तो डाइवर्जेंट एवोल्यूशन क्या होता है? It is when two different species diverge from a common ancestor and different characteristics. Common he ancestor है, कॉमन ही ग्रुप है बर्ड्स का, फिंचेस ही है, लेकिन अलग-अलग 20 वैरायटीज़ बना दी एडजस्ट करने के लिए, जीने के लिए, नेचर में एग्जिस्ट करने के लिए, ठीक है। So I hope divergent evolution आपको क्लियर है। नेक्स्ट हम बात करेंगे डिसकॉन्टिन्यूअस एवोल्यूशन और डिस्ट्रीब्यूशन के बारे में, ठीक है। अब देखिए आपका जो सेकंड पॉइंट है आपके बायोजोग्राफिकल एविडेंसेस में, that is discontinuous distribution. ये क्या होता है, इसको ऐसे समझते हैं। अगर आपने ज्योग्राफी पढ़ी होगी, ठीक है, ज्योग्राफी में आपको ये चीज़ पता होगा कि बहुत सारे कॉन्टिनेंट्स हैं, ठीक है, हमारे अर्थ के ऊपर बहुत सारे कॉन्टिनेंट्स हैं। शुरुआत के टाइम में ये था कि सारे कॉन्टिनेंट्स जो थे वो एक साथ जॉइंट थे, लैंड एरिया पूरा जॉइंट था, ठीक है। समय के साथ जब कंडीशंस चेंज होने लगे तो क्या हुआ, ये जो कॉन्टिनेंट्स का जो ये लैंड का इतना बड़ा एक स्ट्रेच था वो धीरे धीरे छोटे छोटे टुकड़ों में टूटने लगा, बटने लगा, ठीक है। तो जब वो साथ में थे एक जॉइंटेड पार्ट की तरह, तो सारे ऑर्गेनिजम्स उसी के ऊपर थे, ठीक है। तो इसलिए क्या हुआ, मान लीजिए जो सेंटर वाला पार्ट है, मान लीजिए एक सर्कल, सर्कल की तरह लीजिए, सर्कल में ही सारे कॉन्टिनेंट्स थे। मान लीजिए कुछ ऑर्गेनिज्म सेंट्रल पार्ट, जो सर्कल का सेंट्रल पार्ट है उसमें प्रेजेंट थे, ठीक है। समय जैसे जैसे बदला तो ये जो एक बड़ा सा लैंड का एरिया था ये टूटना शुरू हुआ, अलग-अलग एरियाज में बट गया और ना हर एक लैंड एरिया के बीच में वाटर भर गया, अलग-अलग ओशंस आ गए। तो जो सेंटर पार्ट में जो ऑर्गेनिजम्स थे या फिर एक स्पेसिफिक पॉइंट पे जो ऑर्गेनिजम्स थे, मान लीजिए सेंटर पार्ट में ब्रेकेज आया तो मान लीजिए वो चार टुकड़ों में टूटा, तो जो सेंटर पार्ट वाले ऑर्गेनिजम्स थे वो चारों पार्ट में थोड़ा-थोड़ा डिस्ट्रीब्यूट हो गए, ठीक है। तो कुछ ऑर्गेनिजम्स आपको ये उस टुकड़े में मिलेंगे, कुछ ऑर्गेनिजम्स आपको अलग वाले टुकड़े में मिलेंगे, इसी को हम कहते हैं डिसकॉन्टिन्यूअस डिस्ट्रीब्यूशन, ठीक है। A distribution in which populations of related organisms are found in widely separated parts of the world. ये यहाँ पे हम यही कहना चाह रहे हैं कि जैसे ही ये जो मेन पार्ट या एक सिंगल जो ब्लॉक था लैंड का, जब वो टूटा, मान लीजिए एक पार्ट में सारे ऑर्गेनिजम्स प्रेजेंट थे, मान लीजिए उसी पार्ट में ब्रेक पॉइंट आया, तो जो सेंटर में प्रेजेंट था, जो ऑर्गेनिजम्स प्रेजेंट थे वो चारों टुकड़ों में थोड़ा-थोड़ा बट गए, ठीक है। तो एक टुकड़े में जो था ऑर्गेनिज्म वो आपको दूसरे टुकड़े में कहीं और दिख रहा है, तो इसको डिसकंटिन्यूअस कहते हैं, ठीक है। वाइडली सेपरेटेड पार्ट्स में दिखते हैं। इसका एग्जाम्पल लेते हैं, Mongolia comma tulip and sassafras found only in China and eastern USA. China कहाँ और यूएसए कहाँ, कितना ज़्यादा डिफरेंस है। तो कुछ ये जो तीनों ऑर्गेनिजम्स हैं ये इन दोनों पार्ट्स ऑफ वर्ल्ड में ही पाए जाते हैं, चाइना में और ईस्टर्न यूएसए में। कितना डिफरेंस है। लेकिन ये क्यों हुआ होगा अब आपको पता है कि पहले शुरुआत में सारा लैंड एक साथ था, फिर ब्रेकेज आया धीरे धीरे एवोल्यूशन के साथ, तो वो बट गया अलग अलग हिस्सों में, ठीक है। अगला एलिफेंट्स, दो ही जगह पाया जाता है अर्थ में, एक इंडिया और एक अफ्रीका में। फिर वही बात, अफ्रीका कहाँ और इंडिया कहाँ, तो ये कैसे हुआ अब आपको क्लियर है, ठीक है। अगला लंग फिशेस, ये जो फिशेस हैं ये सबसे इवॉल्व काइंड ऑफ फिशेस हैं। नॉर्मली फिशेस के पास गिल्स होते हैं, सारा कुछ इनके पास गिल्स मतलब फिशेस जैसा ही है, बस ब्रीथ करने के लिए, एक्सहेल इनहेल करने के लिए इनके पास लंग्स हैं, तो इसीलिए इनका नाम क्या पड़ा, लंग फिशेस। इनकी अलग अलग कैटेगरीज हैं। नियो नियोसेराटोड्स वो कहाँ पाए जाते हैं, ऑस्ट्रेलिया में। अगला लेपिसिटोसायरन, ये कहाँ पाया जाता है, साउथ अमेरिका में। अगला प्रोटोप्टेरिस, ये पाया जाता है अफ्रीका में। तो सोचिए सारे लंग फिशेस के ही टाइप है, लेकिन कितने कितने दूर वाले जगहों में पाए जा रहे हैं, तो इसी को कहेंगे आप डिसकंटिन्यूअस डिस्ट्रीब्यूशन। ये क्यों हुआ ये भी I hope आपको क्लियर है, ठीक है। अगला रिस्ट्रिक्टेड डिस्ट्रीब्यूशन, ये वो ऑर्गेनिज्म, रिस्ट्रिक्टेड मतलब जो फिक्स्ड है एक स्पेसिफिक जगह पे। ठीक है, लैंड जो है वो ब्रेक हुआ, लेकिन कुछ ऑर्गेनिजम्स जो थे वो लैंड के एक स्पेसिफिक पार्ट पे ही थे, ब्रेक भी हुआ तो वो उसी टुकड़े में रह गए, बीच से कहीं से कुछ भी नहीं टूटा, इसलिए डिस्ट्रीब्यूशन भी नहीं हुआ। तो इसका एक एग्जाम्पल है मार्सुपियल्स, एग लेइंग एनिमल्स और मैमल्स। ठीक है, ये कहाँ पाया जाता है? पूरी दुनिया में, ये बस ऑस्ट्रेलिया में पाए जाते हैं। ठीक है, तो I hope आपको क्लियर है डिसकंटिन्यूअस डिस्ट्रीब्यूशन और रिस्ट्रिक्टेड डिस्ट्रीब्यूशन। डिसकंटिन्यूअस क्या था कि लैंड एरिया जब ब्रेक हुआ, अलग-अलग टुकड़े जो थे, मान लीजिए for example centre part, centre part of that land area, उसमें एक टाइप ऑफ ऑर्गेनिजम्स थे, सेंटर से ही मान लीजिए टूटा, तो अलग-अलग जो टुकड़े बने उसमें थोड़ा-थोड़ा करके वो सारे ऑर्गेनिजम्स डिस्ट्रीब्यूट हो गए, तो इसको हम कहेंगे डिसकंटिन्यूअस डिस्ट्रीब्यूशन। एक एग्जाम्पल हमने लिया मंगोलिया, ट्यूलिप, सैसाफर्स, अगला एलिफेंट्स, दूसरा लंग, तीसरा लंग फिशेस। और रिस्ट्रिक्टेड डिस्ट्रीब्यूशन क्या हो गया, मतलब वो ऑर्गेनिजम्स कि हाँ ब्रेकिंग तो हुई लैंड एरिया की, बट स्टिल जो एक टुकड़ा जो बना उसी में सारे के सारे ऑर्गेनिजम्स एक ही टुकड़े में सेपरेट हो गए और किसी भी टुकड़े में नहीं गए, तो इसी को कहेंगे हम रिस्ट्रिक्टेड डिस्ट्रीब्यूशन, वो बस एक स्पेसिफिक प्लेस में पाए जाएंगे। तो एग्जाम्पल था मार्सुपियल्स। ठीक है, सो I hope आपको ये क्लियर है दोनों एग्जाम्पल्स। अब हम बायोजोग्राफिकल में एक और चीज़ बचती है, उसको समझने की कोशिश करते हैं। ठीक है, अब देखिए बायोजोग्राफिकल में अभी हमने कंप्लीट किया था discontinuous distribution and restricted distribution. ठीक है, अब एक और टर्म आया कन्वर्जेंट। याद करिए जो पहले भी हमने जितने एविडेंसेस पढ़े हैं उसमें बार-बार ये टर्म्स आए, डाइवर्जेंट, कन्वर्जेंट। अब देखिए ये स्पेसिफिकली बायोजोग्राफिकल में बस नहीं आते, ये जनरलाइज टर्म्स हैं, ये एवोल्यूशन के ही अंदर आते हैं, वो एविडेंसेस हैं। एविडेंसेस के तहत ये जो कन्वर्जेंट है, डाइवर्जेंट है, ये हर एक के अंदर, हर एक टॉपिक के अंदर आएगा। ठीक है, ये एक के अंदर फिक्स नहीं है। तो कन्वर्जेंट क्या होता है? Convergent evolution is when two species with different ancestral origin develop similar characteristics. इसको देखिए ऐसे समझते हैं, मान लीजिए दो ऑर्गेनिजम्स हैं, एग्जाम्पल लिया है हमने, हम समझेंगे पर पहले मतलब क्या वो जानते हैं। दो ऑर्गेनिजम्स हैं, ठीक है, उनका जो कैरेक्टर्स हैं, ठीक है, सेम है दोनों कैरेक्टर्स, ठीक है, लेकिन डाइवर्जेंट में क्या था, एंसेस्ट्रल ओरिजिन सेम था, पर वो अलग-अलग स्पीशीज़ बना ली उन्होंने अलग-अलग एडजस्टिंग नेचर की वजह से। यहाँ पे क्या हो रहा है, एंसेस्ट्रल ओरिजिन डिफरेंट है, लेकिन वो दोनों सेम कैरेक्टर शो करने लग गए, तो इसको कहेंगे हम कन्वर्जेंट एवोल्यूशन। तो देखिए convergent evolution is when two species with different ancestral origin, just the opposite of divergent, ठीक है, डेवलप सिमिलर कैरेक्टरिस्टिक्स। इसका एग्जाम्पल Very very important MCQ questions, ठीक है। प्लासेंटल मैमल्स एंड मार्सुपियल्स, ठीक है। Mammals highly developed, highly evolutionarised organisms, वो कौन हो गए? वो हुए प्लासेंटल मैमल्स, हम जिसके अंदर आते हैं, ठीक है। और अगला है मार्सुपियल्स, एग लेइंग ऑर्गेनिजम्स, ठीक है। तो देखिए प्लासेंटल मैमल्स में आया मोल, ठीक है, और मार्सुपियल मोल आया मार्सुपियल्स के अंदर। ये दोनों जो हैं, दोनों बहुत ही अलग ग्रुप में आते हैं। एंसेस्ट्रल ओरिजिन दोनों का ही बहुत अलग है। वो मैमल्स हैं, वो मार्सुपियल्स हैं, लेकिन दोनों का जो कैरेक्टर है, दोनों का जो ट्रेट है, वो सेम शो होने लग गया। इसको हम कहेंगे कन्वर्जेंट एवोल्यूशन, ठीक है। अब देखिए अगला placental mouse, mouse normal mouse जो कि आता है आपका प्लासेंटल मैमल्स के अंदर, और मार्सुपियल माउस, दोनों का भी बॉडी की बनावट लगभग सेम है, कैरेक्टर्स लगभग सेम है, लेकिन ये कन्वर्जेंट के अंदर इनका एग्जाम्पल इसलिए आया क्योंकि एंसेस्ट्रल ओरिजिन जो है, जहाँ से इनका जन्म हुआ है, ओरिजिन हुआ है, वो अलग-अलग है, ठीक है। I hope आपको डाइवर्जेंट और कन्वर्जेंट के बीच में डिफरेंसेस क्लियर हैं, और आपको ड-, जो आपका यहाँ पे मैंने आपको एग्जाम्पल समझाया है वो भी आपको क्लियर है, ठीक है। अगला जो है आपका एविडेंस, ठीक है, biochemical, cytological and physiological evidences of evolution. अब देखिए इस एक कंप्लीट टॉपिक के अंदर हमने सारा कुछ साथ में डाला है। बायोकेमिकल मतलब वो सब्सटेंसेस, वो कंपाउंड्स जो कि मिला के एक लिविंग ऑर्गेनिजम्स को बनाते हैं। बायोकेमिकल मतलब जैसे आपके बायोमोलिक्यूल्स थे, ठीक है। अगला साइटोलॉजिकल, जो सेल्स होते हैं, ठीक है, जो कि basic functional and structural unit होते हैं हर एक लिविंग ऑर्गेनिज्म का। अगला फिजियोलॉजिकल, फिजियोलॉजी में अपने अपने अलग-अलग ऑर्गन्स पढ़े थे, ऑर्गन सिस्टम्स पढ़े थे, ऑर्गेनिजम्स के बारे में पढ़ा था, ठीक है। तो ये सारा कुछ के बारे में अगर आप पढ़िएगा साथ में तो ये भी एक एविडेंस प्रोवाइड करता है, ठीक है। अगर आप पढ़िएगा तो आपको इससे ये समझ आएगा कि हाँ, हम ह्यूमंस और चिंपैंजीज के बीच में कोरिलेशन है, वो हमारे एंसेस्टर्स हैं। चिंपैंजीज में एवोल्यूशन हुआ तो आज जो हम ह्यूमंस हैं हम वो मिले, ठीक है। तो the basic and functional units of all living organisms which act as an evidence, cells जो होते हैं, ठीक है। अगला, the different types of biochemical reactions also act as evidences. अलग-अलग प्रकार के जो रिएक्शंस होते हैं, जैसे एंजाइमेटिक एक्शंस हुआ, उसके बाद फिर और बहुत सारे प्रोटीन्स हुए। तो ये सारा कुछ भी स्टडी अगर हम करेंगे अलग-अलग ऑर्गेनिजम्स के बीच में, तो ये भी बहुत सारा एविडेंस प्रोवाइड करता है अलग-अलग ऑर्गेनिजम्स के बीच में और कैसे वो किस एंसेस्टर से इवॉल्व हुए, ठीक है। इसके मेरे पास बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं आपके लिए। पहला है एंजाइम, ठीक है। दो एंजाइम्स ऐसे हैं जो कि बहुत ही लोअर ग्रुप से और बहुत ही हायर ग्रुप तक पाए जाते हैं। एक है अमाइलेज और अगला है ट्रिप्सिन। ये हमने पढ़ा था आपके डाइजेस्टिव सिस्टम में, I hope आपको इन एंजाइम्स का नाम याद है। तो अमाइलेज और ट्रिप्सिन, अगर इसके ऊपर रिसर्च होगा तो ये जो एंजाइम्स हैं दोनों, ये बहुत ही लोअर ग्रुप से लेकर हायर ग्रुप तक सबके अंदर पाए जाते हैं डाइजेशन के लिए। ये हुआ आपका बायोकेमिकल रिएक्शन, ठीक है। तो ये स्पॉन्जेस से मैमल्स, इन सभी में आप देखिएगा, अगर आप स्टडी करिएगा तो ये सभी में पाए जाते हैं, ठीक है। सो इसीलिए ये भी, इससे क्या समझ आता है कि ये एंजाइम्स जो हैं अगर सेम है तो आपको ये एक चीज़ दिमाग में क्लिक होना चाहिए कि इतने लोअर से हायर ऑर्गेनिजम्स के बीच में पाया जा रहा है, तो ये जो हायर ऑर्गेनिजम्स है, वर्टिब्रेट्स और the mammals, ये किसी लोअर ऑर्गेनिज्म से ही डेवलप हुए होंगे, ठीक है, क्योंकि सब में कुछ कुछ कॉमन पॉइंट्स हैं, ठीक है। सो I hope आपको ये पॉइंट भी क्लियर है। अभी और कुछ एग्जाम्पल्स हैं, उनके बारे में जानते हैं और समझते हैं, ठीक है। अब अगला जो आपका एग्जाम्पल है अबाउट the enzymes के बाद अगला है हॉर्मोन्स, ठीक है। तो ये जो हार्मोन है इसका एक एग्जाम्पल थायरॉक्सिन, ठीक है। अगर इस थायरॉक्सिन को इंजेक्ट किया जाए टैडपोल्स के अंदर, टैडपोल्स मतलब the immature form of frogs, ठीक है, if it is injected in tadpoles तो उसमें स्टिमुलेट कर देता है एक process that is metamorphosis. Metamorphosis क्या होता है? मेटामॉर्फोसिस अगर आप लिखना भी चाहें, ये एक बायोलॉजिकल प्रोसेस होता है जिसमें एक in animal, in which an animal physically develops after birth और hatching, which involves a conspicuous and relatively abrupt change in an animal's body structure through cell growth and differentiation. इस प्रोसेस को आप ऐसे समझेंगे, देखिए अगर आप एक कैटरपिलर को देखें, ठीक है, तो एक पहले लार्वा हुआ, फिर वो डेवलप होके प्यूपा बना, उसके बाद और ग्रोथ हुई तो कैटरपिलर बना, फिर ग्रोथ हुई, तो इस प्रोसेस को हम मेटामॉर्फोसिस कहते हैं, ठीक है। इतना जो एब्रप्ट चेंज आता है एक ऑर्गेनिज्म के अंदर, ठीक है, मान लीजिए उसका जन्म हुआ, हैचिंग हुई, ठीक है, कॉन्स्पिशियस मतलब एक अचानक सा एब्रप्ट सा, ठीक है, एक चेंज आया बॉडी स्ट्रक्चर में। अगर आप कुछ भी इंजेक्ट करें, जैसे देखिए आपके टैडपोल के अंदर एक हार्मोन इंजेक्ट किया गया तो एकदम मेटामॉर्फोसिस दिखा, मतलब एक एब्रप्ट चेंज दिखा, वो तुरंत डेवलप होके फिर एक नए फ्रॉग में चेंज हो गया, ठीक है। तो ये जो एक हार्मोन है थायरॉक्सिन, इसको और ऑर्गेनिजम्स में भी अगर ऐसे इंजेक्ट किया जाएगा तो सेम लगभग दिखेगा रिएक्शन। तो अगर सेम बॉडी रिएक्ट कर रही है मतलब क्या वो कुछ सेम कॉमन एंसेस्ट्रल स्ट्रक्चर दिखा रहे हैं या ओरिजिन दिखा रहे हैं, ठीक है। अगला साइटोक्रोम सी, ये एक कॉम्प्लेक्स है जो कि फोटोसिंथेसिस में हेल्प करता है और ये भी बहुत सारे अलग-अलग प्लांट्स के अंदर पाया जाता है, ठीक है। तो ये अगर बहुत सारे प्लांट्स में पाया जाता है तो मतलब कुछ कॉमन है, मतलब हाँ ओरिजिन जो हुआ है, इवोल्यूशन जो हुआ है कुछ कॉमन है, तब तो एक सेम ऑर्गेनिज्म से वो इवॉल्व हुए होंगे, ये एक एविडेंस मिलता है। अगला ब्लड एंड लिम्फ, ठीक है, ये जो आपके फ्लूइड्स हैं, सर्कुलेटरी फ्लूइड्स, ये हर एक वर्टिब्रेट में पाया जाता है और सबके अंदर सेम ही फंक्शन होता है। तो क्या लिखा है, in all vertebrates and have the same function, ठीक है। अगला ब्लड प्रोटीन्स, कौन से प्रोटीन्स, हेमेटिन क्रिस्टल्स, ठीक है। ये ब्लड प्रोटीन्स मैन में भी पाए जाते हैं और, और भी बहुत सारे ऑर्गेनिजम्स में, जिनके अंदर भी ब्लड है सर्कुलेटरी फ्लूइड की तरह, उनके अंदर ये ब्लड प्रोटीन्स पाए जाते हैं, ठीक है। तो इसकी मदद से क्या फ़ायदा हुआ, मैन, मैन के अंदर जो ब्लड प्रोटीन्स हैं वो हमने अगर उस पर जांच की तो ये पाया गया कि closest to chimpanzees and gorillas, ठीक है। तो जितने ब्लड प्रोटीन्स प्रकार के और जो नंबर मैन में पाया गया, सबसे ज़्यादा मैच हुआ चिंपैंजी और गोरिल्ला के साथ। तो इससे क्या पता चला कि हाँ हम शायद उनसे ही इवॉल्व होंगे, तब तो इतनी सिमिलैरिटीज़ मिल रही हैं। अगला, और हाँ एक और बात, ये जो मंकी होता है काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस है ब्लड प्रोटीन्स में। इससे आपको ये समझ आता है कि मंकी से हमारा एवोल्यूशन नहीं हुआ है, चिंपैंजीज और गोरिल्लाज से हुआ है। क्यों? क्योंकि काफ़ी सारे ब्लड प्रोटीन्स जो हैं वो कॉमन पाए जा रहे हैं, ठीक है। अगला, similar in cows, goats and sheeps. इन सारे ऑर्गेनिजम्स के भी अगर आप ब्लड प्रोटीन्स को मैच करिएगा, कंपेयर करिएगा, तो बहुत ज़्यादा सिमिलैरिटी मिलेगी। ये जो ब्लड प्रोटीन्स हैं ये कैट्स और डॉग्स में भी सिमिलर है, ठीक है। अगला, ब्लड ग्रुप्स। नॉर्मली आपको क्या पता है, A blood group, B blood group, O blood group and A B blood group, ठीक है। तो अब याद करिए कि ब्लड ग्रुपिंग हमारे में एक तो ये होती है और एक रीसस मंकी से आती है, स्पेसिफिकली मंकीज में भी रीसस मंकीज, तो कुछ सिमिलैरिटी आ रही है, ठीक है। अगला, excretory substance, tadpoles and fishes, ठीक है। ये दोनों ही जो हैं एक्वेटिक ऑर्गेनिजम्स हैं दोनों ही, इसलिए अमोनोटेलिक से यूरिक यूरियोटेलिक, ठीक है। तो ये जो अपना वेस्ट प्रोडक्ट्स एक्सक्रीट करते हैं, ठीक है। तो जो फ्रॉग्स हैं, अमन, ये आपको सारे में अगर आप इसको देखें तो टैडपोल्स एंड फिशेस, इसमें आपको जो एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट है सिमिलर दिखेगा। और अगला अमोनोटेलिक फ्रॉग्स और यूरियोटेलिक, याद करिए यूरिया से एक्सक्रीट हो रहा था एज अ वेस्ट प्रोडक्ट, और फ्रॉग्स में अमोनिया हो रहा था, ठीक है। मैंने आपको ये चीज़ बताया था कि ऐसे ऑर्गेनिजम्स जिनके पास वाटर की कमी नहीं है वो अमोनिया के फॉर्म में करेंगे, और यूरिया के फॉर्म में जिनके पास थोड़ा पानी अवेलेबल है। यूरिकोटेलिक मतलब जो यूरिक एसिड जैसे बर्ड्स, ठीक है, जिनको बहुत ज़्यादा स्कार्सिटी है वाटर की, ठीक है। तो ये अगर दो ऑर्गेनिज्म सिमिलर फॉर्म में अगर एक्सक्रीट आउट कर रहे हैं वेस्ट को, तो वो कॉमन एंसेस्ट्रल ओरिजिन को वो शेयर करते हैं, ठीक है। अगला सिमिलैरिटीज इन ऑर्गेनल्स, क्या protoplasm in all cells. Protoplasm क्या होता है, अगर आप सेल मेम्ब्रेन हटा देंगे किसी भी सेल का तो अंदर में जितना भी मटेरियल प्रेजेंट है उसको प्रोटोप्लाज्म कहते हैं। तो अगर आप बहुत सारे ऑर्गन्स को, मतलब अगर आप ऑर्गेनिजम्स को कंपेयर करें, उनके सेल को कंपेयर करें, तो उनका प्रोटोप्लाज्म जो है सेल्स का लगभग सिमिलर आएगा, ठीक है। सो I hope आपको ये सारा कुछ क्लियर है। इसके साथ ही आपके एविडेंसेस कंप्लीट होते हैं। इसके बाद अब हम बात करेंगे थ्योरीज ऑफ एवोल्यूशन के बारे में, ठीक है। अब देखिए, शुरुआत में हमने बात की थी थ्योरीज ऑफ एवोल्यूशन की, ठीक है। अब देखिए लेटर ऑन जब काफ़ी ज़्यादा डेवलपमेंट हो गई साइंस में, तो कुछ एक्सेप्टेबल थ्योरीज आई थी जिसमें से कुछ कुछ पार्ट पोर्शन सारा कुछ एक्सेप्ट किया गया था, ठीक है, जो मतलब हाँ वैलिड थी। तो चार थ्योरीज सामने आई। पहला Lamarck's theory of inheritance of acquired character. इस थ्योरी के अंदर लेमार्क ने ये बताया था कि एक ऑर्गेनिज्म नेचर के साथ एडजस्ट करते करते जो धीरे धीरे उसके अंदर चेंजेस आती हैं वो नेक्स्ट जनरेशन में पास ऑन करता है। Inheritance of acquired characters, acquire जो किया, जैसे देखिए एक जिराफ, उसकी हाइट हमेशा से इतनी लंबी नहीं थी, लेकिन धीरे धीरे जैसे जैसे प्लांट्स की हाइट बढ़ती गई तो वो आगे मतलब स्ट्रेच करके वो प्लांट्स की तरफ पहुंचता था, जिसकी वजह से उसके नेक की जो लेंथ थी वो बढ़ती गई। तो उसके बाद जैसे जैसे एवोल्यूशन होता गया, नेक्स्ट जनरेशन्स आती गई, तो ये कैरेक्टर आगे की तरफ पास ऑन होता गया, ठीक है। अगला Darwin's theory of natural selection. Darwin ने एक थ्योरी दी थी नेचुरल सिलेक्शन की। नेचर जो है हमेशा चैलेंजेस पुट फॉरवर्ड करती है अपने ऑर्गेनिजम्स के सामने, और जो उनमें से बच गए उससे कोप अप कर गए तो नेचर जो है उनको सेलेक्ट करती है, और बाकी जो नहीं बचे जैसे कि डायनासोर्स वो कोप अप नहीं कर पाए तो एक्सटिंक्ट हो गए। तो जो जो ऑर्गेनिजम्स कोप अप नहीं कर पाते वो एक्सटिंक्ट हो जाते हैं, ठीक है। तो इसी को कहते हैं Darwin's theory of natural selection. अगला mutation theory given by Hugo de Vries.
म्यूटेशन क्या होता है? म्यूटेशन जो म्यूटाजेंस होते हैं उनकी वजह से जो एब्रप्ट चेंजेस आते हैं बॉडी में, और वो भी आगे जनरेशन्स में पास ऑन होते हैं, आपने जेनेटिक्स में देखा था, ठीक है। I hope I am clear with this. अगला, मॉडर्न थ्योरी और नियो डार्विनिज्म और सिंथेटिक थ्योरी। ये जो थ्योरी है हमारी अभी तक की सबसे एक्सेप्टेड थ्योरी है जो हम अभी तक पढ़ रहे हैं, अभी भी हम इसी को आगे लेके चलते हैं इन केस ऑफ एवोल्यूशन। ये जो थ्योरी है ये मिक्सचर है, कुछ लिया गया पॉइंट लमार्क थ्योरी से, कुछ लिया गया डार्विन से, कुछ लिया गया म्यूटेशनल थ्योरी से। इन सारे थ्योरीज को इकट्ठा करके जो एक थ्योरी सामने आई जो कि सबसे एक्सेप्टेड थ्योरी है अभी के समय में, दैट इज़ मॉडर्न थ्योरी और नियो डार्विनिज्म और सिंथेटिक थ्योरी, ठीक है। तो ये चारों थ्योरीज को हम एक एक करके लेंगे और सबको डिस्कस करेंगे। पहला है लमार्क्स थ्योरी। लमार्क ने दी थी, इसीलिए थ्योरी को एक और नाम दिया गया है लमार्किज्म, ठीक है। इसको एक और नाम दिया गया है theory of inheritance of acquired characters. किसने दिया था? Given by Jean Baptiste de Lamarck, ठीक है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। ये थ्योरी क्या स्टेट करती थी वो देखते हैं। This theory is based on the principle that physical changes in organisms during their lifetime, such as greater development of an organ or a part through increased use, could be transmitted to their offspring. जैसे कि मैंने आपको बताया कि अपने जीवन काल के समय, अपने लाइफ टाइम के समय, एग्जाम्पल वही था आपका जिराफ, इतनी लंबी हाइट गले की नहीं होती थी, एक्सेसिव यूज हुआ ऊपर स्ट्रेच करने के लिए ताकि उस प्लांट के हाइट तक वो पहुंच सके, इस वजह से क्या हुआ, स्ट्रेचिंग हुई नेक वाले पार्ट की और वो बहुत ज़्यादा लंबा हो गया, ठीक है। तो अगले अगले जनरेशन जितने आते गए ट्रीज़ की भी हाइट बढ़ती गई, इस वजह से वो ज़्यादा स्ट्रेच करते गए, ज़्यादा स्ट्रेच करते गए, इसीलिए जो फ्रंट फुट था, फोर लिम्स जो थे वो और नेक वाला पार्ट वो स्ट्रेच करता गया और वो क्या हुआ, आगे आगे जनरेशन्स में पास ऑन होता गया, ठीक है। तो इसी को हम कहेंगे theory of an inheritance of acquired character और लमार्किज्म। नेक्स्ट क्लास के अंदर हम लमार्किज्म को और अच्छे से समझेंगे और जो बाकी तीनों थ्योरीज हैं उसको भी और अच्छे से जानेंगे, ठीक है। सो अभी के लिए आई होप आपको लमार्किज्म की जो डेफिनेशन है वो क्लियर है, ठीक है। तो आज हम यहीं तक करेंगे। So that's all for today. Thank you very much. Study well and take care.